जय श्री कृष्णा दोस्तों, आज आप सभी के बीच फिर अपने उसी पुराने मुद्दे ahirRegiment के ऊपर कुछ नई बातें लेकर आया हूँ। अभी हाल ही में एक खबर आई कि संसद में शून्यकाल में सुखबीर सिंह जी ने गुर्जर समाज की गुज्जर रेजिमेंट की मांग उठाई है। अब सबसे बड़ा ये सवाल जो उठता है कि एक गुर्जर नेता ने अपने समाज की मांग को संसद में उठा दिया, तो सबसे बड़ा सीधा सीधा तौर पर सवाल उठता है कि ये अहीर नेता जितने भी संसद में हैं, इन्होंने अभी तक क्यों नहीं उठाई है ये मांग, जबकि तीन साल से ज़्यादा हो गए आंदोलन को लोग रोड पर कर रहे हैं, जंतर मंतर पर आंदोलन हुए हैं, पूरे भारतवर्ष में भी आंदोलन हो रहा है, सब जगह चल रहा है, मेमोरेंडम दिए गए, संसद नेताओं को लेटर लिखे गए, इनमें से किसी ने भी क्यों नहीं आज तक आवाज़ उठाई है? क्यों मौन है ये? एक गुर्जर समाज के नेता ने अपना समर्पण भाव अपने समाज के प्रति दिखाया और मांग उठा दी। या तो हमारे समाज के नेता जो है सम, अपने समाज के प्रति इतना समर्पण भाव नहीं रखते हैं, उनको केवल अपनी राजनीति से मतलब है, या फिर वो अहीरवादी है नहीं। तो जब मैं ये कह रहा हूँ कि ये अहीरवादी है ही नहीं, तो हम भी अहीरवादी बनकर इन्हें क्यों वोट देते हैं? अगली बार से हम भी इन्हें वोट ना दें। दो साल बाद इलेक्शन है, वापस ये यहीं मत दीजिए इनको वोट। क्या समाज के प्रति इनका इतना भी समर्पण भाव नहीं बनता? सबको लेटर जा चुके हैं, एक एक नेता तक लेटर पहुंचे हैं, जितने भी अहीर समाज के आज सांसद बैठे हैं संसद भवन में, इन सब के पास लेटर पहुंचा है कि आप ahirRegiment की मांग उठाइए, इनमें से किसी ने नहीं उठाई। तो आप देख लीजिए आपकी पैरवी किन हाथों में है और कितनी अच्छी आप सम, आपके समाज की पैरवी हो रही है, जिन्हें आप समाज का नेता बनने बैठे हैं, किसी भी राजनीतिक दल का हो। आप मुझे किसी एक राजनीतिक दल से जोड़कर मत देखिए, ना मैं किसी एक राजनीतिक दल से जुड़ा हूँ। सभी हर हर राजनीतिक दल में एक एक yadav है और वो संसद में है। उठाई क्यों नहीं मांग? कितनी अच्छी पैरवी हो रही है हर राजनीतिक दल में आपके समाज की, या आप खुद तय कीजिए इस पर चिंतन मंथन करके। सवाल मैंने उठा दिए, अब आप देख लीजिए कि इनको वोट देना है या नहीं देना है, अपने समाज की मांग उठानी है नहीं उठानी है। दूसरे समाज के लोग कितने समर्पण भाव है उनके अंदर। आज जो है जाट नेता भी जितने भी हैं, उन्होंने जितने भी आज संसद में हैं जाट नेता, उन्होंने जाकर डेलीगेशन लेकर जाट आरक्षण के लिए जो है प्रधानमंत्री से मिले। बनी ना बनी वो बात दूसरी बात है, पर कम से कम वो मिले तो। हमारे तो आवाज़ ही नहीं उठा रहे, सांस ही नहीं भर रहे। बनना ना बनना तो बाद की बात है, ये हमारी तरफ को एक झुकाव भी नहीं झुक रहे। कम से कम जाटों के नेता उनकी तरफ उठ, उठकर बात तो करी उनकी।